हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम Jane Austen का नोवेल Persuasion की summary discuss करेंगे। Persuasion Jane Austen का लास्ट नोवेल है, जिसे 1815 और 1816 के बीच में लिखा गया था और उनकी डेथ के बाद 1818 में इसे पब्लिश किया गया था। नोवेल की summary स्टार्ट करने से पहले हम ऑथर के बारे में जान लेते हैं। Jane Austen का जन्म 16 दिसंबर 1775 और उनकी डेथ 18 जुलाई 1817 में हुई थी। Jane Austen एक इंग्लिश नॉवेलिस्ट हैं और वह मेनली उनके सिक्स फेमस नॉवेल्स की वजह से जानी जाती है। उनके फेमस वर्क्स हैं Pride and Prejudice, Sense and Sensibility और मेन्सफील्ड पार्क। इस नॉवेल को अच्छे से समझने के लिए पहले हमें इसके कैरेक्टर्स देखने होंगे। हमारा इस नॉवेल का पहला कैरेक्टर है सर वॉल्टर इलियट। यह केलिंच हॉल के ऑनर है। सर वॉल्टर एलिजाबेथ, एने और मेरी इलियट के फादर है। वॉल्टर अपने ऐशो आराम पर बहुत ही ज़्यादा खर्च करते थे और बाद में उनकी आर्थिक हालात ख़राब होने लगे थे। वॉल्टर इस कारण परेशान रहने लगे, लेकिन फिर वे फैसला करते हैं कि वे केलिंच हॉल स्टेट छोड़कर बाथ नाम की जगह पर रहने चले जाएंगे, जिससे उनका काफ़ी खर्चा बच जाएगा। हमारा नेक्स्ट कैरेक्टर है Anne Elliot. यह नॉवेल की प्रोटेगोनिस्ट है। Anne Elliot केलिंच हॉल के इलियट फैमिली की समझदार, शांत, सेंसिबल और दूसरे नंबर की बेटी है। अपने घमंडी और खर्चीले पिता के विपरीत वह शांत और काइंड हार्टेड है। अगला कैरेक्टर है Captain Frederick Wentworth. यह पैशनेट, कॉन्फिडेंट और गुड हार्टेड नेवल ऑफिसर हैं, जिसने नेवी के थ्रू अपना भाग्य और स्टेटस बनाया। एने Captain Wentworth से प्यार करती थी, लेकिन उसे अपनी फैमिली की वजह से Wentworth से सगाई तोड़नी पड़ी। हमारा अगला कैरेक्टर है मिस्टर विलियम इलियट। यह एने के कज़न और सर वॉल्टर के वारिस थे, क्योंकि सर वॉल्टर का कोई भी बेटा नहीं था, इसलिए उनकी प्रॉपर्टी विलियम को मिलने वाली थी। नेक्स्ट कैरेक्टर है Lady Russell. यह एने की फ्रेंड और मेंटर थी। Lady Russell ने अपनी सबसे अच्छी फ्रेंड लेडी इलियट, जो कि एने की असली माँ है, उसकी डेथ हो जाने के बाद एने की माँ के रूप में सेवा की थी। Lady Russell एक नेक दिल और समझदार वुमन है और उन्होंने ही एने को Wentworth से सगाई तोड़ने की सलाह दी थी, क्योंकि वह Wentworth को एने से नीचे मानती थी। नेक्स्ट कैरेक्टर है एलिजाबेथ इलियट। यह इलियट की सबसे बड़ी बेटी। एलिजाबेथ दिखने में और घमंड में अपने पापा जैसी थी और सर वॉल्टर की पसंदीदा डॉटर थी। उसकी ब्यूटी और अट्रैक्टिवनेस के बावजूद वह नॉवेल के एंड में अनमेरिड रहती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मेरी इलियट मसग्रोव। यह मिस्टर वॉल्टर की सबसे छोटी बेटी थी। हालांकि मेरी सबसे छोटी थी, लेकिन उसकी शादी मसग्रोव घराने के लड़के चार्ल्स मसग्रोव से हो चुकी थी। नेक्स्ट कैरेक्टर है चार्ल्स मसग्रोव।
यह मैरी के हस्बैंड और मिस्टर एंड मिसेस मसग्रोव के सबसे बड़े बेटे हैं, जिनकी ज़मीन जायदाद उस रीजन में सर वॉल्टर के बाद दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट कैरेक्टर है Louisa Musgrove. Louisa Musgrove Charles की छोटी बहन और मिस्टर एंड मिसेस मसग्रोव की बेटी है। वह लापरवाह और ज़िद्दी लड़की थी और दिल के मामले में भी इम्प्रेशनेबल है, क्योंकि वह Captain Wentworth से कैप्टन बेनविक तक अपने इंटरेस्ट को शिफ्ट कर देती है। अगला है मिस्टर एंड मिसेस मसग्रोव। यह चार्ल्स, हेनरिटा और लुइसा के पेरेंट्स हैं। मिस्टर एंड मिसेस मसग्रोव ने अपने बच्चों को हैप्पी और कंफर्टेबल लाइफ देने की हर मुमकिन कोशिश की है। वो लोग प्रैक्टिकल हैं और हमेशा अपने बच्चों की खुशी के बारे में ही सोचते हैं। अगला कैरेक्टर है कैप्टन बेनविक। यह Captain Wentworth के फ्रेंड है। यह भी नेवल ऑफिसर है, जो अपनी गर्लफ्रेंड की डेथ होने की वजह से अपसेट रहते थे। नेक्स्ट कैरेक्टर है एडमायरल एंड मिसेस क्रॉफ्ट। जब वॉल्टर कैलिंच हॉल छोड़कर बाथ नाम की जगह पर रहने चले गए थे तो उन्होंने मिस्टर एडमायरल क्रॉफ्ट और मिसेस क्रॉफ्ट को कैलिंच हॉल रेंट पर दिया हुआ था। अगला कैरेक्टर है मिसेस स्मिथ। यह एने की स्कूल फ्रेंड है और इसने ही मिस्टर विलियम की सच्चाई एने को बताई थी कि वह सिर्फ पैसों के लिए एने से शादी करना चाहता है। नेक्स्ट कैरेक्टर है हेनरिटा मसग्रोव। यह चार्ल्स की छोटी बहन है। यह अपने चचेरे भाई चार्ल्स हेटर से शादी करती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिसेस क्ले। यह मिस्टर शेपर्ड की डॉटर और एलिजाबेथ की अच्छी दोस्त है। अगला है कैप्टन हार्विले। यह Captain Wentworth के नेवल फ्रेंड है, जो कि लाइम में रहते थे। एक बार Captain Wentworth एने और मसग्रोव्स के साथ लाइम जाने का प्लान बनाते हैं। वहाँ पर मिसेस हार्विले और कैप्टन उनकी मेहमान नवाजी करते हैं। अब हम इस नॉवेल की summary डिस्कस करते हैं। वॉल्टर इलियट नाम के एक व्यक्ति अपने बहुत बड़े स्टेट कैलिंच हॉल में रहते थे। वे इलियट घराने से बिलोंग करते थे। उनकी वाइफ की चौदह साल पहले डेथ हो गई थी। उनकी तीन बेटियां हैं, एलिजाबेथ, एने और मैरी। हालांकि मैरी सबसे छोटी थी, लेकिन उसकी शादी मसग्रोव घराने के लड़के चार्ल्स मसग्रोव से हो चुकी थी। मैरी का घर पास ही था, जिसे अपक्रॉस कॉटेज के नाम से जाना जाता था। वॉल्टर अपने ऐशो आराम पर बहुत ही ज़्यादा खर्च करते थे। इससे उनकी आर्थिक हालत ख़राब होने लगी थी। इसी बीच उनकी फैमिली फ्रेंड और एडवाइज़र Lady Russell कहती है कि उन्हें अपने खर्चे कम करने चाहिए। यह सुनकर वॉल्टर कुछ परेशान हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि अब उनके महंगे शौक कैसे पूरे होंगे। लेकिन फिर वे फैसला करते हैं कि वे स्टेट छोड़कर बाथ नाम की जगह पर रहने चले जाएंगे और वहाँ अपने दूसरे घर में रहेंगे, जिससे उनका काफ़ी खर्चा बच जाएगा और कैलिंच हॉल वाले घर को रेंट पर दे देंगे।
जल्द ही उन्हें एक बहुत अच्छे मैरिड कपल किराएदार के रूप में मिल जाते हैं। उनका नाम एडमिरल क्रॉफ्ट और मिसेस क्रॉफ्ट था। मिस्टर एडमिरल क्रॉफ्ट नेवी में काम करते थे। वॉल्टर को यह बात पसंद नहीं थी कि कैसे नेवी नीचे के स्टेटस के लोगों को भी इतने बड़े स्टेटस पर ला देती है। उनके हिसाब से स्टेटस खानदानी होना चाहिए, लेकिन फिर भी उन्हें एडमिरल क्रॉफ्ट और उनकी पत्नी पोलाइट और डिसेंट लगते हैं और वे केलिंच हॉल उन्हें किराए पर दे देते हैं। तभी एने को पता चलता है कि Mrs Croft captain Frederick Wentworth की बहन है। दरअसल जब एने 19 साल की थी तो वह Wentworth से मिली थी और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया था। उस समय Wentworth एक साधारण नेवल ऑफिसर था, लेकिन दोनों ने एंगेजमेंट कर ली थी। एक दिन Wentworth ने एने के घर शादी का प्रपोजल भेज दिया था, लेकिन एने के परिवार वालों ने कहा कि उसका स्टेटस उनसे कहीं नीचे है। हालाँकि Wentworth बहुत हैंडसम, वेल मैनर्ड और एम्बिशियस था। फिर रसेल ने एने को समझाया कि वह उसके लायक नहीं है और ज़्यादा रिच न होने के कारण उसका और उसके परिवार का ठीक से देखरेख भी नहीं कर पाएगा। सबने उन दोनों की एंगेजमेंट तुड़वा दी। लेकिन अब मिसेस क्रॉफ्ट से मिलकर एनी को Wentworth की फिर से याद आ गई। वह उसे दिल से कभी भी नहीं भूली थी। इसके बाद सर वॉल्टर, एलिजाबेथ और मिसेस क्ले अपने बाथ वाले घर के लिए रवाना हो जाते हैं, लेकिन एने अपनी छोटी बहन मेरी के पास दो महीने के लिए उसके घर अपर क्रॉस कॉटेज चली जाती है, जो वहाँ से पास ही पड़ता था। वहाँ वह सारी मसग्रोव फैमिली से मिलती है। मिस्टर और मिसेस मसग्रोव के तीन बच्चे थे, चार्ल्स, हेनरिटा और लुइसा। सब लोग दिल से एने का स्वागत करते हैं और उसे बहुत चाहते हैं। एने उनके परिवार के बीच के प्यार को देखकर इम्प्रेस हो जाती है। इसी बीच खबर मिलती है कि Captain Wentworth नेवी से वापस आ चुके हैं और वह काफ़ी रिच भी हो चुके थे और वह अब अपनी बहन मिसेस क्रॉफ्ट के साथ केलिंच हॉल में रह रहे थे। Wentworth मिस्टर मसग्रोव का अच्छा दोस्त था और वह उनसे मिलने उनके घर अपक्रॉस आया। एने उसे देखकर घबरा जाती है, लेकिन फिर वह देखती है कि Wentworth उसके साथ फॉर्मल और पोलाइट तरीके से ही बात कर रहा था और कोई फीलिंग एक्सप्रेस नहीं करता, लेकिन वह हेनरिटा और लुइसा से काफ़ी घुल मिलकर बात कर रहा था। एने को लगता है कि शायद वह उन दोनों के पुराने प्यार को भूल चुका है और शायद अब उन दोनों बहनों में से किसी एक से शादी करेगा। एक दिन Wentworth अपने दोस्त कैप्टन हार्विले के घर लाइम नाम की जगह पर जाने का प्लान बनाता है। एने, हेनरिटा और लुइसा भी उसके साथ जाते हैं। वहाँ कैप्टन हार्विले का एक और दोस्त कैप्टन बेनविक भी आया था, लेकिन हाल में ही उसकी गर्लफ्रेंड की डेथ हो गई थी और वह उसके शोक में डूबा हुआ था, लेकिन एने की बातों से उसे काफ़ी अच्छा लगता है। वे दोनों किताबें पढ़ने का भी बहुत शौक़ रखते थे और दोनों की अच्छी दोस्ती हो जाती है।
इसी बीच एने को वहाँ विलियम इलियट नाम का एक आदमी मिलता है। वह एने का दूर का रिश्तेदार था, लेकिन उसके एने के पिता वॉल्टर के साथ अच्छे रिलेशन नहीं थे। वह उनके बाद कैलिंज हॉल का भी वारिस था, क्योंकि वॉल्टर का कोई बेटा नहीं था। लेकिन विलियम एने में कुछ ज़्यादा ही दिलचस्पी ले रहा था और हर किसी से उसकी तारीफ़ कर रहा था। एक दिन सब लोग Wentworth के साथ बीच पर घूमने जाते हैं, लेकिन इसी दौरान लुइसा को चोट लग जाती है। सब लोग घबरा जाते हैं, लेकिन एने शांत दिमाग से सिचुएशन को हैंडल करती है और हेल्प के लिए लोगों को बुलाती है। Wentworth एने की समझदारी से काफ़ी इम्प्रेस होता है और उसे लगता है कि वह अब भी एने से प्यार करता है। इसके बाद लुइसा को लाइम में ही आराम करने के लिए कहा जाता है। वहाँ कैप्टन बेनविक उसकी देखभाल करता है और उसके एंटरटेनमेंट के लिए किताबें भी पढ़ता है। धीरे धीरे वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। फिर वे लोग वापस अपर क्रॉस आ जाते हैं। एक हफ़्ते बाद एने Lady Russell के घर रहने चली जाती है। कुछ समय बिताकर एक दिन वह Lady Russell के साथ अपने घर बाथ चली जाती है। घर पहुंचकर एने देखती है कि विलियम इलियट वहां आया हुआ था। उसने एने के पिता वॉल्टर से माफ़ी मांगकर उनके साथ अपने रिलेशन फिर से अच्छे कर लिए थे। इसी बीच एने की मुलाकात अपनी स्कूल की फ्रेंड मिसेस स्मिथ से होती है। वह विलियम को अच्छे से जानती थी। एने के पूछने पर वह बताती है कि विलियम अच्छा इंसान नहीं है। उसने अपनी वाइफ, जिसकी अब डेथ हो चुकी है, उसे कभी अच्छे से ट्रीट नहीं किया। मिसेस स्मिथ के साथ भी उसकी अच्छी बोलचाल नहीं थी और वह एने से सिर्फ इसलिए शादी करना चाहता था ताकि वह कैलिंज हॉल का मालिक बन सके, क्योंकि विलियम को लगता था कि कहीं अगर वॉल्टर मिसेस क्ले से शादी कर लेगा तो वह प्रॉपर्टी उनके बेटे को चली जाएगी। लेकिन इससे पहले अगर वो एने से शादी कर लेता है तो प्रॉपर्टी उसे मिल सकती है। एने यह सब सुनकर हैरान रह जाती है और अब विलियम को बुरा इंसान मानने लगती है। एक दिन एडमिरल क्रॉफ्ट और मिसेस क्रॉफ्ट वॉल्टर से मिलने बाथ आते हैं। वहाँ वे उन्हें दो न्यूज़ सुनाते हैं। मिसेस क्रॉफ्ट कहती है कि हेनरिटा की शादी उनके चचेरे भाई से तय हो गई थी और लुइसा की शादी कैप्टन बेनविक से होगी, जो उसे लाइम में मिला था। एने यह सुनकर बहुत खुश हो जाती है कि Wentworth की शादी हेनरिटा या लुइसा दोनों में से किसी से भी नहीं हो रही थी। एक दिन Wentworth भी सबसे मिलने बाथ आता है। एने के पिता वॉल्टर यह देखकर हैरान रह जाते हैं कि अब वह कितना रिच हो गया था और स्टेटस में भी ऊपर उठ चुका था। इससे उनके थॉट्स चेंज हो गए और वे उसे अपने सोशल सर्कल में शामिल कर लेते हैं। लेकिन विलियम को यह देखकर उससे जलन होने लगती है। उसे लगता है कि शायद एने की शादी Wentworth से होगी।
थोड़े दिन बाद Wentworth एने को एक लव लेटर लिखता है, जिसमें वह बताता है कि वह शुरू से ही उससे प्यार करता था और हमेशा उसी के बारे में सोचता है। उसका लेटर पढ़कर एने बहुत खुश हो जाती है। वह भी उसके प्रति अपनी फीलिंग्स ज़ाहिर कर देती है। इसके बाद दोनों फिर से सगाई कर लेते हैं। विलियम यह देखकर गुस्सा हो जाता है। उसे लगता है कि उसका पूरा प्लान चौपट हो गया और वह मिसेस क्ले को लेकर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद वॉल्टर और Lady Russell भी एने और Wentworth की शादी के लिए हाँ बोल देते हैं। इससे वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। फिर सब लोग उनकी शादी की तैयारियाँ करने लगते हैं। इसी हैप्पी एंडिंग के साथ इस नॉवल की स्टोरी ख़त्म हो जाती है। Thank you for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। And if you have any queries regarding this novel let me know in the comment section.